हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से SS Kotaclasses में। और यहाँ आज हम शुरू कर रहे हैं कक्षा 6 की हिंदी, मतलब वसंत भाग 1 पाठ 1 के आज हम यहाँ प्रश्नोत्तर करेंगे। और ये बहुत ही सुंदर कविता है। कविता का नाम है वह चिड़िया जो। इस कविता को लिखा है केदारनाथ अग्रवाल ने। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न उत्तर का सिलसिला। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। हमारा पहला प्रश्न है, कविता पढ़कर तुम्हारे मन में चिड़िया का जो चित्र उभरता है उस चित्र को कागज पर बनाओ। तो बच्चों, आप सभी बहुत सुंदर ड्राइंग कर सकते हैं और कविता को पढ़कर आपके मन में जो चित्र आया है उसे आप अपने हाथों से कागज पर उकेर सकते हैं। चिड़िया के बारे में देखो क्या-क्या बताया गया है कि वह नीले पंखों वाली सुंदर चिड़िया है। चिड़िया मधुर स्वर में जंगल में गाती है। वह बहती नदी का पानी पीती है। मतलब ये कहा जा रहा है कि चिड़िया बिल्कुल उन्मुक्त गगन में बिल्कुल आजाद पंछी की तरह रहती है। तो बच्चों, कविता को पढ़ने के बाद और चिड़िया की जो विशेषताएं हैं उन्हें जानने के बाद हम इसके कई सारे शीर्षक दे सकते हैं, जैसे कि नन्ही चिड़िया, सुंदर चिड़िया या परिश्रमी चिड़िया। हमारा प्रश्न 3 है, इस कविता के आधार पर बताओ कि चिड़िया को किन-किन चीजों से प्यार है। कविता को पढ़ने पर हमें ये तो पता लग गया है कि चिड़िया को किन चीजों से प्यार है। तो वो चीजें क्या हैं? पहली है, चिड़िया को खेतों में लगे जो जौ बाजरे की बालियां हैं ना, वो बहुत पसंद है। उसे जंगल में मिले एकांत, जहां वह खुली हवा में गाना गा सके, उस एकांत से भी उसे प्यार है। उसे वो नदी से भी बहुत लगाव है, बहुत प्यार है, जिसका ठंडा और मीठा पानी वह पीती है। तो इतनी सारी चीजें उस चिड़िया को अपनी आज़ादी का एहसास दिलाती है। और चिड़िया को अपनी आज़ादी बहुत पसंद है, इसलिए वो इन सभी चीज़ों से बहुत प्यार करती है। अगला प्रश्न है, आशय स्पष्ट करो। पहली पंक्ति है, रस उंडेल कर गा लेती है। तो रस उंडेलना मतलब अभी जैसे कि आपने अगर पिछला वीडियो देखा हो जिसमें कि मैंने आपको शब्दार्थ बताए थे, तो रस उंडेलने से मतलब था कि बहुत ही मीठा स्वर।
तो जब हम किसी का कोई मीठा स्वर सुनते हैं तो हमें क्या लगता है कि जैसे उसकी जो मधुरता है वो पूरे वातावरण में रस घोल रही है। तो ऐसे ही जब वह चिड़िया जंगल में अकेली होती है तो बिना किसी डर और संकोच के उन्मुक्त भाव से वह गाती रहती है। और क्योंकि चिड़िया की आवाज़ बहुत ही मीठी है, मतलब उसका स्वर जो है वो बहुत ही मधुर है, तो उसके स्वर की मधुरता पूरे वातावरण में रस घोल देती है और यही इस पंक्ति का आशय भी है। अगली पंक्ति है, चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले आती है। कविता की इन पंक्तियों से चिड़िया की काम करने की कुशलता मतलब कार्य कुशलता को दर्शाया गया है कि वो चिड़िया जो इतनी छोटी सी चिड़िया है वो इतनी उफनती हुई नदी मतलब तेज बहती हुई नदी से भी पानी पी लेने में सक्षम है, क्योंकि इतनी तेज गति से जब जल बहता है ना तो उसके बीच में से पानी पीना मोती ढूंढने के समान है और इस काम को वो चिड़िया बहुत ही आसानी से कर लेती है। अनुमान और कल्पना। प्रश्न एक में हमें कहा गया है कि कवि ने नीली चिड़िया का नाम नहीं बताया है, वह कौन सी चिड़िया रही होगी? इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए पक्षी विज्ञानी सालिम अली की पुस्तक भारतीय पक्षी देखो। इनमें ऐसे पक्षी भी शामिल हैं जो जाड़े में, जाड़ा मतलब सर्दी के दिनों में, एशिया के उत्तरी भाग और दूसरे जो ठंडे देश है ना वहां से भारत आते हैं। उनकी पुस्तक को देखकर तुम अनुमान लगा सकते हो कि इस कविता में वर्णित नीली चिड़िया शायद इनमें से कोई एक रही होगी, या तो वो नीलकंठ हो, छोटा किलकिला या फिर कबूतर या बड़ा पतरिंगा। कविता में चिड़िया की जो विशेषताएं वर्णित है उसे देखकर लगता है कि वह नीली चिड़िया शायद नीलकंठ रही होगी, क्योंकि उसके शरीर का ज्यादातर भाग का रंग तो कैसा है, नीला, उसका आकार छोटा है और आवाज मीठी होती है। अगला प्रश्न है, नीचे कुछ पक्षियों के नाम दिए गए हैं, उनमें यदि कोई पक्षी एक से अधिक रंग का है तो लिखो कि उसके किस हिस्से का रंग कैसा है। जैसे तोते की चोंच लाल रंग की होती है, शरीर हरा है। तो ऐसे ही आपको मैना, कौवा, बतख और कबूतर के बारे में बताना है। तो बच्चों आप जानते हैं कि मैना किस रंग की होती है? मैना के पंख होते हैं भूरे और सफेद रंग के और उनकी टांगे जो है ना वो होती है हल्की लाल रंग की।
वही कौवा पूरी तरह से काले रंग का होता है, मतलब कौवे का पूरा शरीर काला होता है। बतख सफेद रंग की होती है और उसके पैर हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। कबूतर आपने देखा है, कबूतर कैसा होता है? स्लेटी सफेद रंग का। गर्दन कुछ नीले रंग की होती है और इसकी टांगें लाल होती हैं। अगला प्रश्न है, कविता का हर बंध वह चिड़िया जो से शुरू होता है और मुझे बहुत प्यार है पर खत्म होता है। तुम भी इन पंक्तियों का प्रयोग करते हुए अपनी कल्पना से कविता में कुछ नए बंध जोड़ो। ये बात तो बिल्कुल सही कही गई है कि इस कविता की हर पंक्ति वह चिड़िया जो से शुरू हो रही है और मुझे बहुत प्यार है पर खत्म हो रही है। तो ऐसे ही हम भी थोड़ी तुकबंदी कर सकते हैं और इस तरह से इस कविता को बढ़ा सकते हैं। वह चिड़िया जो ची ची करके सबका मन बहलाती है, नील गगन की सीमा पाने पंख पसारे उड़ जाती है, अपना घर बनाने के लिए पास के तिनके लाती है, वह परिश्रमी चिड़िया सबको परिश्रम का पाठ सिखाती है। प्रश्न चार है, तुम भी ऐसी कल्पना कर सकते हो कि वह फूल का पौधा जो पीली पंखुड़ियों वाला महक रहा है मैं हूँ, उसकी विशेषताएं मुझमें हैं। फूल के बदले वह कोई दूसरी चीज भी हो सकती है जिसकी विशेषताओं को गिनाते हुए तुम उसी चीज से अपनी समानता बता सकते हो। ऐसी कल्पना के आधार पर कुछ पंक्तियां लिखो। तो बच्चों, आपसे ऐसी पंक्तियां लिखने के लिए क्यों कहा जाता है जिससे कि आपके अंदर भी कुछ क्रिएटिविटी आए, सृजनात्मकता आए, आपके अंदर का गुण निखर के बाहर आए। तो यहाँ कुछ पंक्तियां लिखी जा रही हैं, चलिए हम इन्हें पढ़ते हैं। वह फूल का पौधा जो हवा में झूलता, आंगन में खड़ा मुस्कुरा रहा है, खुशबू अपनी फैला रहा है, पीली पंखुड़ियों वाला पौधा मैं हूँ, मुझे हवा से बहुत प्यार है। वह फूल का पौधा जो खिलता मुरझाता पर खुशबू से नाता सदा निभाता है, मुरझाने पर भी सुगंध ही देता, पीली पंखुड़ियों वाला वह पौधा मैं हूँ, मुझे महक से बहुत प्यार है।
चलिए अब बात करते हैं भाषा की। पंखों वाली चिड़िया, नीले पंखों वाली चिड़िया, ऊपर वाली दराज, सबसे ऊपर वाली दराज। यहाँ रेखांकित शब्द विशेषण का काम कर रहे हैं। ये शब्द चिड़िया और दराज संज्ञाओं की विशेषता बता रहे हैं। अतः रेखांकित शब्द विशेषण है और चिड़िया दराज विशेष्य है। यहाँ वाला वाली जोड़कर बनने वाले कुछ और विशेषण दिए गए हैं। ऊपर दिए गए उदाहरणों की तरह इनके आगे एक एक विशेषण और जोड़ो। बच्चों, विशेषण के बारे में और अधिक जानने के लिए आप मेरा विशेषण वाला वीडियो देख सकते हैं, जिसका कि लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए अब हम जोड़ते हैं विशेषण। पहला शब्द है मोरों वाला बाग। तो हम मोर कैसे होते हैं बच्चे? रंग बिरंगे। तो हम कह सकते हैं ना मोर की विशेषता क्या हो गई? रंग बिरंगी। तो हमारा विशेषण क्या होगा? रंग बिरंगे मोरों वाला बाग। अगला शब्द है पेड़ों वाला घर। पेड़ कैसे होते हैं? हरे भरे। तो यहाँ हम क्या विशेषण लगा सकते हैं? हरे भरे पेड़ों वाला घर। और विशेषण यहाँ हमारा क्या हो गया? हरे भरे। फूलों वाली क्यारी। फूल कई रंगों के होते हैं, लेकिन यहाँ हम उनमें से कोई भी एक रंग पसंद का लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ लगाया है लाल शब्द, मतलब लाल यहाँ है विशेषण। तो हमारा वाक्य बन गया लाल फूलों वाली क्यारी। अगला शब्द है स्कूल वाला रास्ता। अब कौन से स्कूल वाला रास्ता? तो हम स्कूल को नाम दे देते हैं एक, जो कि उस स्कूल की विशेषता बता रहा है, उसके बारे में बता रहा है कि ये कौन सा स्कूल है। तो हमने नाम दे दिया महात्मा गांधी स्कूल वाला रास्ता। तो यहाँ महात्मा गांधी हो गए विशेषण। चलिए अगला देखते हैं हंसने वाला बच्चा। अब कोई कम हंसता है, कोई ज्यादा हंसता है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं अधिक हंसने वाला बच्चा। तो अधिक हो गया हमारा विशेषण। मूछों वाला आदमी। अब मूछों के की जो आकार है मूछों का वो कैसा है? लंबा है, छोटा है, मोटा है। तो हमने यहाँ कह दी लंबी मूछों वाला आदमी, मतलब मूछों का आकार की विशेषता वो बता रहा है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। वह चिड़िया जुंडी के दाने रुचि से खा लेती है, वह चिड़िया रस उंडेल कर गा लेती है। तो कविता के इन पंक्तियों में मोटे छापे वाले शब्दों को ध्यान से पढ़ो। पहले वाक्य में रुचि से खाने के ढंग की और दूसरे वाक्य में रस उंडेल कर गाने के ढंग की विशेषता बता रहे हैं। अतः ये दोनों क्रिया विशेषण है।
नीचे दिए गए वाक्यों में कार्य के ढंग या रीति से संबंधित क्रिया विशेषण शब्द छांटो। पहला है, सोनाली जल्दी जल्दी मुंह में लड्डू ठूंसने लगी। तो यहाँ पर जल्दी जल्दी शब्द है क्रिया विशेषण, जो कि कार्य की करने की गति को बता रहा है कि सोनाली किस तरह से जल्दी जल्दी मुंह में लड्डू ठूंस रही है। अगला वाक्य है, गेंद लुढ़कती हुई झाड़ियों में चली गई। अब गेंद किस तरह से झाड़ियों में गई उसकी विशेषता वो बता रहा है कि गेंद कैसे गई, लुढ़कती हुई। तो क्रिया विशेषण शब्द हमारा यहाँ पर क्या है, लुढ़कती हुई। अगला वाक्य है, भूकंप के बाद जनजीवन धीरे धीरे सामान्य होने लगा। तो स्थिति किस तरह से सामान्य हो रही है उसकी विशेषता है कि स्थिति धीरे धीरे सामान्य हो रही है। तो यहाँ धीरे धीरे शब्द ही हमारा क्रिया विशेषण है। अगला वाक्य है, कोई सफेद सी चीज धप्प से आंगन में गिरी। तो गिरने की जो विशेषता है वो है धप्प, की आवाज आई एक धप्प, और यही है क्रिया विशेषण शब्द। अगला वाक्य, टॉमी फुर्ती से चोर पर झपटा। तो टॉमी जो है वो चोर पर किस प्रकार से झपटा, फुर्ती से, धीरे से। तो यहाँ पर हमें बताया गया है फुर्ती से, तो ये जो फुर्ती है यही क्या है, क्रिया विशेषण। अगला वाक्य है, तेजिंदर सहम कर कोने में बैठ गया। यहाँ पर है सहमकर शब्द क्रिया विशेषण। मुझे लगता है बच्चों अभी तक आपको क्रिया विशेषण अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। तो अगला वाक्य है, आज अचानक ठंड बढ़ गई है। क्या आप बता सकते हैं इसमें कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? बिल्कुल सही, यहाँ पर अचानक शब्द क्रिया विशेषण है। चलिए अब कुछ बहुविकल्पी प्रश्नोत्तर करते हैं। यहाँ हमारा पहला प्रश्न है, चिड़िया आनंद पूर्वक क्या खाती है? आपके ऑप्शंस हैं दूध भरे गेहूं के दाने, दूध भरे मक्का के दाने, दूध भरे ज्वार के दाने या दूध भरे धान। कविता के आधार पर हमने पढ़ा है बच्चों की चिड़िया आनंद पूर्वक दूध भरे ज्वार के दाने खाती है। तो यहाँ हमारा नंबर तीन बिल्कुल सही आंसर है। चिड़िया के पंख के रंग कैसे हैं? लाल, नीले, पीले या काले। बार बार कविता में, चित्र में बताया गया है, जो चिड़िया का वर्णन किया गया है वो बताया गया है कि उसके पंख हैं नीले रंग के। तो हमारा सही उत्तर है नीले।
अगला प्रश्न है, चिड़िया को पसंद है अनाज के दाने, सब्जी, फल या मिठाई? तो आपने भी पढ़ा है कि चिड़िया को क्या पसंद है। चिड़िया को पसंद है अनाज के दाने। अगला प्रश्न है, चिड़िया किसके लिए गाती है? नदियों के लिए, संगीत प्रेमियों के लिए, जंगल के लिए या अपने मित्र के लिए? तो बच्चों आपने पढ़ा है कि चिड़िया उन्मुक्त भाव से गाती है और कहाँ गाती है? सुनसान जगह पर। और सुनसान जगह में कोई नहीं होता है तो वो किसके लिए गाती है? जंगल के लिए ही गाएगी। तो हमारा सही उत्तर हो गया जंगल के लिए। अगला प्रश्न है, चिड़िया को किन चीजों से प्यार है? नदी से, जंगल से, अन्न से या उपर्युक्त सभी? मतलब जो ऊपर तीनों आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं उन सभी से। तो बिल्कुल चिड़िया को नदी, जंगल, अन्न सभी से प्यार है। तो हमारा सही उत्तर है उत्तर नंबर चार।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी नई वीडियो से अपडेट होने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। और हाँ, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you.